आज हम लोग पढ़ेंगे लेसन टू फैबल फैबल एक कहानी या किस्सा को कहते हैं जिसमें जानवर किरदार होते हैं और उस कहानी में एक मोरल एक नसीहत होती है सबसे पहले हम लोग important word meanings को note down करेंगे वीडियो को pause करके आप लोग word meanings note down कर सकते हैं start करते हैं फैबल बाय राल्फ वाल्डो इमर्शन the author and the text Ralph Waldo Emerson 1803-1882 was an American essayist, lecturer and poet Ralph Waldo Emerson जिनकी पैदाइश 1803 में और मौत 1882 में हुई वो एक अमरीकी मजमून निगार, lecturer और शायर थे his famous poems include Concord Him and Brahma Concord Him और Brahma उनकी मशूर नजमे हैं the poem describes a conversation between the squirrel and the mountain ये नजम ये कवीता गिलहरी और पहाड के दर्म्यान में हुई एक बातचीत एक गुफ्तगू को भ्यान करती है the squirrel points out that in this world every being, living or non-living, big or small have their individual reasons for existence गिलहरी कहती है कि इस दुनिया में हर चीज जानदार या गैर जानदार, छोटा या बड़ा, सब के वजूद के पीछे, अपने अपने इन्फरादी वजुहात होते हैं, सब के अस्तित्व के पीछे, अपना अपना कारन होता है पोएम स्टार्ट करते हैं the mountain and the squirrel had a quarrel पहाड और गिलहरी के बीच लड़ाई हुई, जगडा हुआ and the former called the latter little prig और पहले ने दूसरे को कहा कि तुम मगरूर हो यानि पहाड ने गिलहरी को कहा कि तुम मगरूर हो, तुम घमंडी हो बन रिप्लाईड, you are doubtless very big गिलहरी ने जवाब दिया, तुम बेशक, यकीनन तुम बहुत बड़े हो but all sorts of things and weather must be taken in together to make up a year and a sphere लेकिन हर तरह की चीजें, हर तरह का मौसम एक साथ मिलते हैं, तब एक साल बनता है और ये जमीन, ये दुनिया बनती है and I think it no disgrace to occupy my place और मैं अपनी जगह पे कोई जिलत या शरमिंदगी महसूस नहीं करती If I am not so large as you, you are not so small as I अगर मैं तुम्हारे जितनी बड़ी नहीं हूँ, तो तुम भी मेरे जितने छोटे नहीं हो and not half so spry और चुस्ती, फुर्ती और जिन्दा दिली में तुम मुझसे आधे भी नहीं हो I'll not deny you make a very pretty squirrel track मैं इनकार नहीं करती के तुम गिलहरी के लिए खुबसूरत रास्ते बनाते हो talents differ, all is well and wisely put सब में अलग-अलग काबियत होती है हर चीज अपनी जगह पे सही है और समझदारी से बनाया गया है If I cannot carry forests on my back, neither can you crack a nut अगर मैं अपने पीट पर जंगल नहीं उठा सकती तो तुम भी एक अखरोट नहीं तोड सकते हैं झाल झाल